हेलो फ्रेंड्स, आज हम gk के महत्वपूर्ण वन लाइन प्रश्नोत्तरी को देखेंगे जो आगामी परीक्षा बिहार और झारखंड के एग्जाम में देखने को मिल सकता है। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं कि पहला प्रश्न पूछता है कि कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो जो कंचनजंगा है वो भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है दूसरा कि भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी जो कि अरावली है, राजस्थान में स्थित है। अगला प्रश्न है कि अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर का क्या नाम है? तो गुरु शिखर नाम है। चौथा प्रश्न है कि सबसे बड़ा हिमनद ग्लेशियर कौन सा है? तो सियाचिन है। अगला प्रश्न है कि हिमालय के सर्वोच्च शिखर की ऊंचाई कितनी है? तो आठ हज़ार आठ सौ पचास, आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर है हिमालय की सर्वोच्च शिखर की ऊंचाई। अगला प्रश्न है कि कौन सी पहाड़ियाँ नर्मदा और ताप्ती के नदियों के बीच में स्थित है? तो सतपुड़ा की पहाड़ियाँ जो है वह नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच में है। अगला प्रश्न है कि खैबर दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में यह खैबर दर्रा स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि जो पालधर दर्रा है वो किन दो राज्यों को जोड़ता है? तो यह केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है। अगला प्रश्न है कि नाथुला दर्रा किस राज्य को जोड़ता है? तो यह उत्तराखंड को जोड़ता है। दसवां प्रश्न है कि जम्मू से कश्मीर, जम्मू से श्रीनगर का जो मार्ग है वो किस दर्रे से होकर बना जाता है, होकर जाया जाता है? तो उसको बनिहाल दर्रा कहते हैं, जो जम्मू से श्रीनगर का मार्ग जोड़ता है, बनिहाल दर्रा। अगला प्रश्न है कि किस नदी के किनारे प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर स्थित है? तो यह नर्मदा नदी किनारे यह महाकालेश्वर मंदिर स्थित है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है बारहवां कि विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा किन नदियों द्वारा निर्मित होता है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र द्वारा डेल्टा जो नदियों द्वारा निर्मित होता है। अगला प्रश्न है कि किस स्थान पर भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा का निर्माण करती है? तो देवप्रयाग का निर्माण करती है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि अरावली पर्वत श्रृंखला किस नदी की प्रणाली से विभाजित होती है? तो चंबल और साबरमती से विभाजित होकर यह अरावली पर्वत श्रृंखला जो है बनती है। अगला कि लूनी नदी कहाँ गिरती है? तो कच्छ का रन है, यहाँ पर लूनी नदी गिरती है। अगला प्रश्न कि तिब्बत में मानसरोवर झील के पास कौन सी नदियाँ निकलती है? तो सतलज, सिंधु और ब्रह्मपुत्र, जो कि मानसरोवर झील के पास से यह नदियाँ निकलती हैं। कौन सी नदी बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है? तो ब्रह्मपुत्रा। अगला प्रश्न है किस नदी को दूसरी गंगा के नाम से जाना जाता है? तो कावेरी नदी को। अगला प्रश्न है कि उन्नीसवां प्रश्न है कि शुष्क भूमि के लिए सबसे अधिक उचित फसल कौन सी है? तो शुष्क भूमि के लिए सबसे जो उचित फसल है वो मूंगफली है। अगला प्रश्न है राज, राजस्थान की राजधानी कौन सी है? तो जयपुर। अगला प्रश्न देखते हैं इक्कीसवां प्रश्न है कि उदयपुर के जवारा खाने किस खनिज के उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये जस्ता के लिए खनिज के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है बाईसवां कि महासागरीय एवं महाद्वीपीय परतों में किसके आधार पर अंतर पाया जाता है? तो घनत्व के आधार पर यह अंतर पाया जाता है। तेईसवां प्रश्न है कि महाद्वीपीय भारत का कौन सा तट शीत ऋतु में अधिकतम वर्षा प्राप्त करता है? तो कोरोमंडल तट है, सबसे अधिकतम वर्षा प्राप्त करता है। चौबीसवां प्रश्न है कि खनिज पदार्थों की दृष्टि से कौन सा भारतीय क्षेत्र अधिक समृद्ध है? तो छोटा नागपुर का पठार है। अगला प्रश्न है कि पच्चीसवां कि टिहरी बांध को किस नदी से जल से प्राप्त होता है? तो भागीरथी जो है टिहरी बांध पर बनाया गया है। अगला है कि किस हवा में चक्रवाती गति का अभाव पाया जाता है? तो टार्नेडो का जो चक्रवाती गति का अभाव पाया जाता है। अगला प्रश्न सत्ताईसवां कि भारत में निम्न में कौन सी वनस्पतियां प्रमुख हैं? तो पतझड़ वन है।
अगला प्रश्न देखते हैं ट्वेंटी एट कि बहुचर्चित सरदार सरोवर परियोजना निम्नलिखित में किस राज्य में स्थित है? तो ये गुजरात में स्थित है। भारत के पश्चिमी घाट पर्वतीय क्षेत्र में निम्न में किस प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं? तो सदाबहार। अगला प्रश्न है कि भारत में जल विद्युत शक्ति के विकास कौन सा राज्य अग्रणी है? उत्तर प्रदेश है। किस तिथि को दिन और रात बराबर होता है? तो तेईस सितंबर को जो दिन और रात बराबर होता है। बत्तीसवां प्रश्न कि भारत में नमक की प्राप्ति का मुख्य रूप से किस स्रोत से होता है? तो सागरी जल, जो कि चट्टानी नमक की परतें, झील और मृदा जल से इसका स्रोत, नमक की स्रोत की प्राप्ति होती है। अगला प्रश्न है कि किस नदी को वृहद गंगा के नाम से भी जाना जाता है? तो गोदावरी नदी को। कौन सी नदी अपना मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है? तो कोसी है, जो बिहार में स्थित है, जो बिहार का शोक नदी भी कहा जाता है कोसी नदी को। अगला प्रश्न देखते हैं, थर्टी फाइव प्रश्न है कि कौन सी नदी कपिल जलधारा प्रपात का निर्माण करती है? तो नर्मदा नदी है। कौन सी नदी उड़ीसा का शोक नदी कहा जाता है? उड़ीसा का, तो ये ब्राह्मणी नदी है, जो कि उड़ीसा का शोक नदी कहा जाता है। अगर बिहार का शोक नदी है तो कोसी नदी है। अगला प्रश्न है कि वैन गंगा और पैन गंगा किसकी सहायक नदियाँ हैं? तो ये गोदावरी की है, गोदावरी नदी की जो सहायक नदी है वैन गंगा और पैन गंगा है। अगला प्रश्न है किस नदी पर सबसे लंबा सड़क पुल है? तो गंगा नदी पर सबसे लंबा सड़क पुल है। अगला प्रश्न कौन सी नदी विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली बनता है? तो ब्रह्मपुत्र बनता है। अगला प्रश्न है कि नर्मदा नदी का अधिकांश भाग भारत के किस राज्य में स्थित है? तो नर्मदा नदी के जो अधिकांश सबसे अधिक भाग है वो मध्य प्रदेश में स्थित है। इकतालीसवां प्रश्न कि कौन सी नदी रिफ्ट घाटी से होकर बहती है? तो ताप्ती नदी जो है रिफ्ट घाटी से होकर बहती है। अगला प्रश्न देखते हैं, फोर्टी टू प्रश्न है कि कौन सी नदी भारत व पाकिस्तान का जल समझौता हुआ है? तो सिंधु नदी का। अगला प्रश्न है कि सिंधु समझौते के अनुसार भारत सिंधु नदी के कितने प्रतिशत जल का प्रयोग कर सकता है? तो बीस प्रतिशत प्रयोग कर सकता है। अगला प्रश्न है फोर्टी फोर कि कौन सी नदी भारत के केवल जम्मू कश्मीर राज्य से होकर बहती है? तो सिंधु नदी जो है वो केवल जम्मू कश्मीर राज्य से होकर बहती है। फोर्टी फाइव प्रश्न है पैंतालीसवां कि पंचगंगा तथा दूध गंगा किसकी सहायक नदियाँ हैं? तो ये कृष्णा नदी की ये सहायक नदियाँ हैं। अगला प्रश्न है कि फोर्टी सिक्स कि दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? तो छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। अगला प्रश्न देखते हैं कि सैंतालीसवां प्रश्न किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? तो जलोढ़ मिट्टी को न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता पड़ती है। फोर्टी एट प्रश्न कि भारत के समस्त स्थल भाग का कितना प्रतिशत जलोढ़ मिट्टी से आच्छादित होता है? तो चौबीस प्रतिशत जो है जलोढ़ मिट्टी से आच्छादित है। अगला प्रश्न है कि जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कणों और चीका की मात्रा लगभग बराबर होती है तो उसे क्या नाम दिया जाता है? तो उसे दोमट मिट्टी का नाम दिया जाता है। तो फ्रेंड्स सभी के लिए इतना ही, और भी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।